Hello students, welcome to Academy Today, यह link दिया हुआ है Twitter का, Quora का, Instagram का, अपने WhatsApp ग्रूप में ये वीडियो ज़रू शेयर करिए जितने भी user, students, experience वीडियो देख रहें, प्लीज सबस्क्राइब करिए, मैं repeat कर रहा हूँ, प्लीज सबस्क्राइब करिए, शेयर करिए कमेंट करें, कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आप लोग को वीडियो और किस तरह के वीडियो आप लोग चाहते है कि Academy Today बनाए, खुक सरे like करिए और पहला आइकन में प्रेश जरूर करिए तक कि जो भी वीडियो अप्लोड हो, Academy के दोरा उसका notification तुरंत आप लोग को मिल है, आज का जो हमारा topic है, वो है महारास्टरा map, उसके division और जो district है वो देखेंगे, किसी भी PSC, UPSC के students के लिए सबसे पहले जरूरी है कि वो महारास्टरा का basic map देखे, उसके आगे महारास्टरा की geography वो लोग चान पाएंगे, तो सबसे basic होता है उसकी geography देखना, उसके borders दे divisions देखना और उसके districts देखना, तो हम चालू करते हैं, यह हमारा महारा स्टरा का map और आगे बढ़ने से पहले मैं फिर बोल रहा हूँ कि subscribe कर ये Academy Today को, यहाँ पर divisions उसकी किया है, तो हम division देखेंगे और उस division में इस तरह के color बने होंगे, तो हम को पता चल जाएगा यहाँ प division, इसके अंदर सबसे पहले district जो आती है वो है गूंदिया, उसके बाद आती है मंडारा, उसके बाद है नाकपूर, फिर है वर्धा, अगली है चंदरपूर, और सबसे आखरे district जो नाकपूर division के अंदर आती है वो है गडची रोली, अगला division हम लोग यहाँ देख सकते हैं अमरावती और अमरावती division यहाँ पर यह शो कर रहा है color के कारण हम पहचान सकते हैं, सबसे पहले उसके अंदर जो district आती है वो है यवत्माल, उसके बाद district आती है अमरावती, फिर है अकोला, उसके बाद है बुल्धाना, उसके बाद वाशी मैं, अगला जो division है वो है और इसके color से हम पैचान सकते हैं कि यह है और अंगाबाद division उसके अंदर सबसे पहले district जो आती है वो है नामदेड, फिर है हिंगोली, उसके बाद है परबनी, उसके बाद है जलना, उसके बाद और अंगाबाद खुद एक district है और अंगाबाद division के अंदर और यहाँ पर ध्यान यह हरे कलर से एक्चुल में बॉंडरी बन गई थी, इसलिए दिखनी रही है, यहां पर एक बॉंडरी है, और उसके नीचे का जो एरिया आप लोग को दिख रहा है, वो है बीड, उसके बाद है उस्मानाबाद डिस्टिक, और आकरे डिस्टिक है जो है लातूर, अगला पूरपूर, उसके बाद है नाशिक, खुदिक डिस्टिक है नाशिक डिवीजन के अंदर, उसके बाद है एहमत नगर, अगला जो डिवीजन शो कर रहा है, यहां पर देख सकते हैं आप लोग वो है पूने और पूने का ही जो कलर है, उससे हम पेचान सकते हैं कि यह है आखरे डिविजन जो हम इसके अंदर महारास्टा के अंदर देख रहे हैं वो है कॉंकन, कॉंकन इसलिए भी बोला जाता है, यहां पर फिर क्या आ जाता है, अरीबियन सी आ जाती है, तो कॉंकन के अंदर सबसे पहले जो डिस्टिक आती है, वो है पालघर, उसके बाद थाने आखरे डिस्टिक है, उसके बाद यहां पर जो किनारा है, वो पुरा मुंबई बसा हुआ है, उसके बाद है रायगर्डिस्टिक, फिर है रतनागिरी, और आखरे डिस्टिक जो कॉंकन डिविजन के अंदर आती है, वो है सुन्दूर्दूर्ग, थैंकि फॉर वाचिंग एकेडमी ऐसे सारे वीडियो अप्लोड करती है, जो ऐसे सी यूप, यह किसी भी गवर्मेंट एक्जांस के बहुत इंपोर्डेंट रहती है, साथ मैं एकेडमी रिलिवेंट रहती सीले बस से, ताकि कोई भी एक्स्टर सीले बस चीज वीडियो में ना जाए, जिसके कारण स्टुडेंट्स लोग को किसी भी तरह का कोई भी कन्फ्यूजन या बर्डन क्रियेट ना हो, यदि वीडियो आप लोग का अच्छा लगता है, तो प्लीज सब्सक्राइब करिए, मैं रिपीट कर रहूं, प्लीज सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, खुब सारे कमेंट क खुब सारी ठेल सारी लाइक्स करिए, और बेला आइकन में प्लेज जरूर करिए, ताकि जो भी वीडियो अप्लूड और अकेडमी के द्वारा उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप लोग को मिल जाए, थेंक्यू